आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं, तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं, प्रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक्षाएं लेन अन्यदूर के छात्रे स्पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं। उन्हें अपना छात्र बनाई और कक्षाई ली। एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन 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 मिलते हैं। इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाय बन गया है, यह साबित करके की शिक्षा केवल एक व्यवसाय नहीं है, अपने कौशल को साबित करें। बहतर आए प्राप्त करें। अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे। प्रशन एक, कौन उप्योग कर सकता है? mytutor.com दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं। दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है, फिर आपके छातर एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे। ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेब साइट बनानी होगी। यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं। प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं। जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं। शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है। अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है? देखें। माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाथ्यक्रम, कॉलेज पाथ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाद्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन। यह सब विशय जैसे सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं। शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं? फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए। इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पाइमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं। क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं। इस वैब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है। शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है। माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है. अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें. क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हाँ बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा. शिक्ष होगा. यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा. मत भूलो, यदि आप एक शिक्षक हैं, तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करन करें. यदि ऐसे प्रापत करें अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें पहले इस फॉर्म को भरेण नियम और शर्ते स्वीकार करें रजिस्टर पर ख्लेक करें अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें शक्रियल लिंग पर ख्ल करने के बाद अपना मेल आईडी और पास्वर्ड दर्ज करें और फिर लॉग इन करें यह गूगल के साथ लॉग इन चुनें देमो अब तैयार है अपनी प्रोफाइल संपादित करें यह विडियो देखें अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्सकों के लिए क्या दर है खृपिया यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पाथ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं पाथ्यक्रम असी मित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असी मिद चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए देमो आजमाएं पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद, पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? पीडियेफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह विडियो होंगे. आएए इन विडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं. मैं एक छात्र हूँ. क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं. यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्थ है. छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं. लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी. मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय. संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें. यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें. स्थान दर्ज करें और खोजें. अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पासकते हैं. यदी आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें. वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं यहां शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोटल पर पहली बार जा रहे हैं तो आपको पंजी करन करना होगा यदि आप एक चात्र हैं तो आपको यहां एक चात्र के रूप में पंजी करन करना होगा मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करण करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे सबसे पहले, छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा इन सभी फॉर्म को भरें आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें रजिस्टर अब पूरा हो गया है अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं चयन करें मेंब पहुँज अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग इन करें या गूगल के साथ लॉग इन का चयन करें उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है इसके लिए यहां खोजें करत में जई आवश्यकता कि अबश्यक्सक आवश्यक्ता sound झाल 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 झाल